Chapter number eleven जो है यार, इसका टॉपिक है, क्या टॉपिक है? Graph of trigonometric functions, I guess यही इसका नाम है। इसका नाम हाँ, ग्राफ ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। अच्छा, इसमें है क्या, देखो सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट इसमें डिस्कस किए गए हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के ग्राफ से रिलेटेड। पहला टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्रिक के ग्राफ, ठीक है। ग्राफ के बाद उनकी डोमेन और रेंज, उसके बाद तीसरी चीज़ है उनका पीरियड निकालना। ये तीन चीज़ें हैं इसके अंदर। अब इस कॉन्सेप्ट को आप याद रखो कि कौन सा कॉन्सेप्ट है कि लेक्चर नंबर सेवन था इसी, अगर आप यूट्यूब पे देखते हो मेरी वीडियोस इसे ECAT Preparation से रिलेटेड, इसमें मेरी प्लेलिस्ट है ECAT test preparation के नाम से, उसमें लेक्चर नंबर सेवन में जाना, वो मैंने चैप्टर नंबर वन जो फंक्शनल लिमिट्स का था ना, उसमें हमारे पास टॉपिक था डोमेन वाला कि डिफरेंट फंक्शंस की हम डोमेन निकालते थे। तो उसमें आप लेक्चर नंबर सेवन में जाना, लेक्चर नंबर सेवन में मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था कि डोमेन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस और रेंज, और साथ साथ इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, जो कि टॉपिक है chapter number thirteen first year का। फर्स्ट ईयर के चैप्टर नंबर इलेवन में है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस और चैप्टर नंबर थर्टीन में है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो इन दोनों की डोमेन और रेंज वो लेक्चर नंबर सेवन जो है उसमें मैंने आप लोगों को डिटेल से समझाई थी, सिर्फ बताई नहीं थी, समझाई थी। तो अगर किसी स्टूडेंट को शौक हो समझने का तो वो समझ सकता है, और बाकी आपको समझना भी पड़ेगा क्योंकि इनके टेबल आपको मिल जाएंगे। अगर मैं आपको अच्छा उस वीडियो के एंड पे लेक्चर नंबर सेवन तकरीबन पैंतालीस मिनट की वीडियो होगी, उसके एंड पे मैंने बनाया हुआ था अलग से, पहले तो मैंने समझाया था ना, उसके बाद अलग से मैंने बताया था कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो छः हैं उनकी ये डोमेन रेंज है, इसी तरह इनवर्स को भी मैंने अलग से बता दिया था। तो अगर आप लोगों का रट्टा अच्छा है तो आप लोग वहां से पढ़ सकते हो, लेकिन अगर रट्टा अच्छा नहीं है तो आपको फिर टेबल याद करना पड़ेगा, सॉरी आपको कॉन्सेप्ट पूरे देखने पड़ेंगे, और वो कॉन्सेप्ट मैंने लेक्चर नंबर सेवन जो है उस वीडियो में क्लियर किए हैं। मैं यहाँ पे मैं दोबारा नहीं बता रहा, मैं बस आपको रेफरेंस दे रहा हूँ कि ये टॉपिक उस जगह पे मौजूद है, आप लोग देख लेना। और चैप्टर नंबर इलेवन के स्टार्ट में पहले पेज पे ही आपको डोमेन और रेंज के टॉपिक मिल जाएगा, यहाँ से भी आप आ, देख सकते हो। लेक्चर नंबर सेवन है यार, आ, अभी मैं यहाँ पे कहाँ से भेजूंगा, मैंने रेफरेंस दिया तो है, ECAT test preparation जो है उस प्लेलिस्ट में जाओ और लेक्चर नंबर सेवन जो है उसको देख लो, पैंतालीस मिनट का, उसमें वो टॉपिक मैंने क्लियर किए हैं। टेबल भी है एंड पे और स्टार्ट में मैंने कॉन्सेप्ट भी क्लियर किए हुए थे। तो उसमें दो चीज़ें कवर होंगी, एक तो आपको ग्राफ समझ आएगा, इनके ग्राफ बड़े इंपॉर्टेंट है, ग्राफ से काफ़ी चीज़ें आप समझ सकते हो, तो ग्राफ आपको उस वीडियो से समझ आ जाएंगे। दूसरी चीज़ इनकी डोमेन और रेंज भी उस वीडियो से समझ आ जाएगी। उसके पीछे मतलब अब तीसरा टॉपिक इस चैप्टर का रह गया है, और वो टॉपिक है किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का अगर आपने पीरियड निकालना है तो आप किस तरीके से निकालोगे। सबसे पहले किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का पीरियड होता क्या है इसको जरा समझ लो, उसके बाद निकालने पे आ जाते हैं।
देखो, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में पीरियड का कॉन्सेप्ट ये होता है कि एक वैल्यू होती है कि जिसके बाद आपका ग्राफ जो है वो रिपीट कर रहा होता है। जैसे अगर आप सिंपल एक ग्राफ बनाओ साइन का, तो आपको इस टाइप का ग्राफ मिलेगा साइन का। ये एक पूरी साइकिल होगी, उसके बाद ये ग्राफ दोबारा रिपीट करेगा, इसी तरह होगा दोबारा। तो हो ये रहा है कि बार बार रिपीट करता जाएगा। तो पीरियड क्या होगा, यहां से लेके यहां तक ये पूरा पीरियड है, क्योंकि इस वैल्यू के बाद दोबारा आपका ग्राफ रिपीट कर रहा है, फिर आपका दोबारा ग्राफ रिपीट कर रहा है। तो पीरियड एक पॉजिटिव और स्मॉल वैल्यू होती है, मतलब आप यहां पे पीरियड इसको भी ले सकते हो यहां तक, ठीक है। अगर आप देखो ये भी पीरियड है, इस वैल्यू के बाद दोबारा आपका ग्राफ रिपीट होगा, आप पीरियड इसको भी ले सकते हो, लेकिन पीरियड जो है वो स्मॉल वैल्यू होती है, ठीक है। इसमें और इसमें स्मॉल वैल्यू ये है। दूसरी बात पॉजिटिव होती है क्योंकि दिखने में लग रहा है आप डिस्टेंस बता रहे हो, और ये वो वैल्यू होती है जिसके बाद आपका ग्राफ जो है वो रिपीट कर रहा है। और अगर आपने इसको ऑब्जर्व करना है तो आप ऑब्जर्व भी कर सकते हो। साइन के केस में पीरियड होता है टू पाई, मैं लिखवा दूंगा अभी, मतलब थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। तो आप क्या करना, आप कैलकुलेटर में साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू निकालना और कैलकुलेटर में आप sine thirty plus three sixty की वैल्यू निकालना, दोनों की वैल्यू सेम आएगी। क्यों? क्योंकि वैल्यू रिपीट करेगी। जो इस एंगल पे वैल्यू है, अगर आप इसमें पीरियड ऐड करोगे तो वैल्यू दोबारा आपकी रिपीट करेगी, फिर दोबारा आप थ्री सिक्सटी ऐड करोगे दोबारा आपकी वैल्यू रिपीट करेगी, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट होता है पीरियड का कि आपका फंक्शन जो है एक खास डिस्टेंस के बाद, एक खास वैल्यू के बाद दोबारा वो रिपीट कर रहा होता है। इसी तरह कॉस, जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है सब पीरियोडिक फंक्शन है, ये सब रिपीट होते हैं। बस कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का पीरियड डिफरेंट है, कुछ आ, का डिफरेंट है, वो मैं आपको बता देता हूं। कॉन्सेप्ट पीरियड का ये वाला होता है। अब सबसे पहले बात करते हैं कि इनके पीरियड्स हैं क्या। साइन फंक्शन हो गया, इसी तरह कोसाइन हो गया, इसी तरह आ, इनके रेसिप्रोकल मतलब कोसीकेंट और कोसाइन का रेसिप्रोकल सीकेंट। ये चार ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है जिनका पीरियड जो है वो टू पाई होता है। टू पाई के बाद इनका ग्राफ जो है वो रिपीट हो रहा होता है, ठीक है। और इनको आपने जनरल फॉर्म में लिखना है। जनरल फॉर्म क्या, साइन एक्स या थीटा भी लिख सकते हो, कॉस एक्स, कॉसेक एक्स और सेक एक्स। इनके पीरियड टू पाई होते हैं। अगर इनके एंगल से कोई मल्टीप्लाई डिवाइड हो रहा है तो इनके पीरियड फिर चेंज हो जाते हैं। और बाकी दो कौन से बचे हैं, टेंजेंट और कोटेंजेंट, जिसको आप कॉट कहते हो। मैंने पूरे नाम इसलिए बताया ताकि आपको पता होना चाहिए कि ये इनके पूरे नाम है। इनका पीरियड पाई के बराबर होता है। अगर आप टेंजेंट का ग्राफ देखो ना, टेंजेंट का ग्राफ इस तरह बनेगा, टेंजेंट का ग्राफ इस तरह होता है, फिर दोबारा टेंजेंट का ग्राफ इस तरह बनेगा, एसिम्प्टोट्स होते हैं। अब एसिम्प्टोट का कॉन्सेप्ट मैंने वहां पे क्लियर किया हुआ है जो मैंने आपको लेक्चर नंबर सेवन बताया है। तो अगर आप ऑब्जर्व करोगे ना, आ, अगर आप यहां से स्टार्ट करते हो, देखो आपकी मर्जी है आप स्टार्ट कहां से करना चाह रहे हो, आप यहां से भी स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन अगर मैं यहां से देखता हूं ये चीज जीरो है, जीरो के बाद आपका ग्राफ इस तरह बना, फिर आपका ग्राफ इस तरह बन रहा है, लेकिन आप ऑब्जर्व करो इस पॉइंट के बाद दोबारा आपका ग्राफ इस तरह बन रहा है, मतलब इस पॉइंट के बाद इस तरह बन रहा था और अब इस पॉइंट के बाद दोबारा इस तरह बन रहा है। तो टेंजेंट के केस में इस पूरे पॉइंट का डिस्टेंस होता है pi, approximately three point one four के बराबर होगा। तो ये three point one four distance के बाद दोबारा टेंजेंट का ग्राफ रिपीट होगा, फिर इसी three point one four distance के बाद दोबारा टेंजेंट का ग्राफ रिपीट होगा। तो टेंजेंट और कॉट के ग्राफ जो है ये पाई के बाद रिपीट कर रहे होते हैं, तो इनका पीरियड जो है वो पाई के बराबर है। और अभी बात की जा रही है टेंजेंट एक्स की और कॉट एक्स की। तो ये तो आपने देख लिया इनके इंडिविजुअल पीरियड क्या होते हैं। अब अगर कुछ वैल्यूज चेंज हो जाए तो फिर पीरियड क्या होगा उसको जरा देख लेते हैं। यार रिकॉर्डिंग में देख लेना कि पीरियड का कॉन्सेप्ट क्या होता है, मैंने डिटेल में डायग्राम से देख के बताया हुआ है। अच्छा, अब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को डिस्कस करते हैं हम थोड़ा, जिसमें आपकी एग्जाम्पल थोड़ा डिफरेंट हो सकती है। मैं बेसिक से स्टार्ट करता हूं। लेट कर लो आपके पास थोड़ी वेरिएशंस आ जाएं, आपको निकालना हो साइन टू एक्स का पीरियड, आप कैसे निकालोगे? देखो साइन एक्स का पीरियड तो टू पाई होता है, लेकिन अगर एंगल में कोई चेंजिंग कर दें तो इसका इसका पीरियड पे भी फर्क पड़ता है। तो क्या पड़ेगा? फॉर्मूला ये होता है आ, किसी भी फंक्शन का अदर देन एक्स कुछ और वैल्यू अगर आ रही है तो पीरियड कैसे निकालोगे? आ, इसको मैं, अच्छा वैसे पीरियड को आप स्मॉल पी से लिखते हो और इसकी जनरल फॉर्म ये होती है, जो भी पीरियोडिक फंक्शन है ना उसकी जनरल फॉर्म ये होती है। इसका मतलब ये है कि अगर आप कोई भी एक पीरियोडिक फंक्शन है, जैसे ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, इनके इनपुट में अगर आप ये पीरियड ऐड करते हो तो फर्क नहीं पड़ता, मतलब जो इनकी वैल्यू एक्स के ऊपर है वही वैल्यू रहती है अगर आप एक्स के अंदर पीरियड ऐड कर देते हो। जैसे मैंने अभी बताया था साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू इक्वल होगी sine thirty plus three sixty के, मतलब अगर आप एंगल में थ्री सिक्सटी भी ऐड कर दो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये जनरल फॉर्म होती है किसी भी पीरियोडिक फंक्शन की। बहरहाल तो अगर आपने पीरियड निकालना है ना, ये अभी मैं बात कर रहा हूं साइन, कॉस, कोसीकेंट, सीकेंट, इनके अगर आपने पीरियड निकालना है और यहां पे x के अलावा कुछ और लिखा हुआ है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, two pi divided by x के साथ कोई भी चीज लिखी हुई हो यहाँ पे, ठीक है। अब x के साथ क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, टू लिखा हुआ है, तो आप टू से डिवाइड कर दो तो आप पीरियड क्या आ जाएगा, पाई के बराबर आ जाएगा। तो साइन टू एक्स का पीरियड क्या होता है, पाई के बराबर होता है। इसी तरह एग्जाम्पल चेंज करते हैं, लेट कर लो आपके पास आ जाए cos three x, cos three x का पीरियड क्या होगा, सबसे पहले आप देखो cos का पीरियड क्या होता है, टू पाई डिवाइडेड बाय जो x के साथ लिखा हुआ है थ्री लिखा हुआ है, that's it. तो cos three x का पीरियड हो जाएगा टू पाई बाय थ्री।
अब थोड़ा फ्रैक्शन में आ जाते हैं। लेट कर लो आपके पास आ जाए sec x divided by three, इसका आपको पीरियड निकालना है। अब इसका कैसे आएगा? सबसे पहले देखो सेक का पीरियड होता है टू पाई, यहां पे x के साथ क्या लिखा हुआ है, यहां पे x के साथ वन अपॉन थ्री लिखा हुआ है, तो आप वन अपॉन थ्री से डिवाइड कर दो, तो ये थ्री जो है ये ऊपर आ जाएगा, इस टू से मल्टीप्लाई होगा तो ये सिक्स पाई हो जाएगा। ठीक है, तो I guess काफी एग्जाम्पल होगी। इसी तरह कोसेक की केस में आप कुछ भी कर लो। अच्छा, पीरियड पॉजिटिव होता है, अगर यहाँ पे कुछ नेगेटिव आ भी जाए ना तो उसका तो हल होता है। वैसे अगर आपके पास अगर आ जाए कि साइन माइनस टू एक्स का पीरियड बताओ, तो ये बराबर होगा माइनस साइन टू एक्स के। अब फंक्शन के साथ बेशक माइनस आ गया, पीरियड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पीरियड पे माइनस का कोई असर नहीं पड़ता। पीरियड अभी भी इसका क्या होगा, साइन टू एक्स का पाई के बराबर ही होता है, तो इसके साथ माइनस आए कुछ भी आए पीरियड का कोई असर नहीं होगा। अब एक और कॉन्सेप्ट आपकी बुक में तो नहीं लिखा हुआ, लेकिन ये फेडल के अंदर होता है। खैर कॉन्सेप्ट तो चार होते हैं, मैंने ये अपने चैनल पे बताया हुआ है वीडियो में बाकायदा। मैंने ना आ, अगर आप मेरे चैनल पे जाओ तो चैप्टर नंबर इलेवन के अंदर मैंने एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके वीडियो बनाई थी, उससे जो ऐप है ना डेस्मॉस, उसमें मैंने चार कॉन्सेप्ट समझाए थे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से रिलेटेड। एक था पीरियड, एक था एम्पलीट्यूड, एक था वर्टिकल शिफ्ट, एक था फेज शिफ्ट। तो सब मैंने उसमें बताए हुए थे। तो वर्टिकल शिफ्ट और फेज शिफ्ट को फिलहाल छोड़ दो, एम्पलीट्यूड का मैं कॉन्सेप्ट बता देता हूं आपको, है तो नहीं लेकिन अगर आ जाए तो आपको पता होना चाहिए क्या है वो। पीरियड तो इस तरह निकालते हैं, मैं आगे और भी एग्जाम्पल देता हूं पीरियड की जब दो फंक्शन ऐड हो रहे हो। अच्छा, अभी आप थोड़ा एम्पलीट्यूड देख लो, एम्पलीट्यूड क्या होता है, मैं एम्पलीट्यूड की यहां पे एग्जाम्पल दे देता हूं। अच्छा, एम्पलीट्यूड का कॉन्सेप्ट जस्ट साइन और कॉस के केस में होता है। और ये कॉन्सेप्ट क्या है, अगर आप साइन का ग्राफ बनाओ ना, या मैं चलो कॉस का बना देता हूं इस दफा, इस टाइप का ग्राफ होता है। तो एम्पलीट्यूड ये होता है कि जो साइन या कॉस का ग्राफ एक्स एक्सिस से कितना ऊपर है, ये होता है बस। आपको पता होना चाहिए कॉस के केस में मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, वन के बराबर होती है। इसका मतलब आपका ग्राफ एक्स एक्सिस से ऊपर कितना है, वन यूनिट है। तो कॉस का एम्पलीट्यूड क्या होता है, वन के बराबर होता है। सिंपल जो कॉस फंक्शन है ना, इसका एम्पलीट्यूड क्या होता है, वन के बराबर। क्यों? क्योंकि ये एक्स एक्सिस से वन यूनिट ऊपर तक जाता है। ये मतलब इस वन से ऊपर नहीं होता। जितने भी आप ग्राफ की पीक देखोगे ना, ये बस यहीं तक जाती है, इसके बाद नहीं जाती है। मतलब ऐसा नहीं कि ऊपर चली गई है, ये मैक्सिमम वन तक रहती है, वन से ऊपर नहीं जाती। सेम नीचे भी कौन सा भी है कि ये नीचे माइनस वन तक रहती है, इससे आपका ग्राफ नीचे नहीं होता। तो कॉस का भी एम्पलीट्यूड वन होता है। इसी तरह साइन का अगर आप ग्राफ बनाओगे तो वो भी एक्स एक्सिस से वन यूनिट ऊपर ही है, तो साइन का भी एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, वन। लेकिन अगर डिफरेंट फंक्शंस आ जाए, जैसे अगर आपके पास आ जाए साइन टू एक्स, तो देखो याद रखना एक्स के साथ कोई भी एंगल में चीज मल्टीप्लाई हो रही है उसका एम्पलीट्यूड पे कोई असर नहीं पड़ेगा, उसका असर पड़ेगा पीरियड के ऊपर। तो अगर मैं आपसे पूछूं इसका एम्पलीट्यूड क्या है, इसका एम्पलीट्यूड अभी भी वन है।
ठीक है, इसका एम्पलीट्यूड पे कोई असर नहीं पड़ेगा। हाँ, पीरियड पे क्या असर पड़ेगा कि पीरियड इसका पाई है, ठीक है। अच्छा, अब मैं डिस्कस करता हूं टू साइन टू एक्स। अच्छा, अब एम्पलीट्यूड का असर पड़ता है कि जब साइन से कोई चीज मल्टीप्लाई होती है तब एम्पलीट्यूड का फर्क पड़ता है। क्यों? जब आप किसी नंबर को मल्टीप्लाई करते हो ना तो अब साइन का ग्राफ स्ट्रेच हो जाता है। ये पहले वन यूनिट ऊपर था ना, अब ये टू यूनिट ऊपर हो जाएगा। अगर आपने इसको ऑब्जर्व करना है तो मैंने बताया हुआ है, डेस्मॉस के नाम से ऐप है, उसमें आप साइन टू एक्स ड्रॉ करो और two sine two x draw करो तो अब देखना साइन ऊपर हो जाएगा पूरा, ठीक है। तो जब भी यहां पे कोई चीज मल्टीप्लाई हो रही है साइन से, वो एम्पलीट्यूड डिसाइड करेगा। जैसे यहां पे वन मल्टीप्लाई हो रहा था तो एम्पलीट्यूड क्या था, वन। अब यहां पे क्या मल्टीप्लाई हो रहा है, टू, तो अब इसका एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, टू के बराबर हो जाएगा, ठीक है। और पीरियड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखो पीरियड पे फर्क उस वक्त पड़ेगा जब यहां पे एंगल से कोई चीज मल्टीप्लाई हो रही है, वो पीरियड डिसाइड करेगा। और एम्पलीट्यूड पे फर्क पड़ेगा जब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से कोई चीज मल्टीप्लाई हो रही है। तो इस केस में पीरियड अभी भी क्या रहेगा, पाई के बराबर ही रहेगा, उसका कोई असर नहीं पड़ेगा इसमें। अब स्टूडेंट का सवाल ये होता है, हाँ बोलो,
सर अगर इधर थ्री साइन टू एक्स होता तो यहाँ पर एम्पलीट्यूड थ्री हो जाता।
हाँ ड्रॉ करके देख लेना। आ, जब ग्राफ ड्रॉ करोगे ना तो साइन का ग्राफ देखना इस तरह होगा, मैं अभी ऊपर का बता रहा हूं, तो देखना ये वाला पॉइंट ग्राफ जब ड्रॉ करोगे थ्री होगा, ये ड्रॉ करके देख लेना। अच्छा जी, अब लेट कर लो यहां पे अगर आ जाए minus four cos three x, amplitude एक डिस्टेंस है, डिस्टेंस कभी नेगेटिव नहीं होता, तो इस माइनस को इग्नोर करना, एम्पलीट्यूड क्या होगा, फोर के बराबर होगा। और पीरियड क्या है यहां पे, जो x के साथ लिखा हुआ है उसको सॉल्व कर लो। कॉस का पीरियड होता है टू पाई, x के साथ क्या लिखा हुआ है अभी थ्री, तो थ्री से डिवाइड कर दो, पीरियड हो जाएगा टू पाई अपॉन थ्री और एम्पलीट्यूड हो जाएगा फोर के बराबर। इस तरीके से आप एम्पलीट्यूड निकालते हो। तो ये पीरियड और एम्पलीट्यूड दोनों के कॉन्सेप्ट मैंने बता दिए, ये भी बता दिए कि किसका किस पे असर पड़ता है। एम्पलीट्यूड जो बाहर लिखा हुआ है वो डिसाइड करेगा, और जो x के साथ चीज मल्टीप्लाई हो रही है वो डिसाइड करती है कि पीरियड क्या होगा इसका, ठीक है। अब मैं आपको जरा बताऊंगा कुछ फंक्शन अगर ऐड हो रहे हैं तो तब आप पीरियड कैसे निकालते हो। अभी तो आपने अलग अलग फंक्शंस के निकाले हैं ना, तो इसका जरा स्क्रीनशॉट ले लो।
बुक की एग्जाम्पल को डिस्कस करते हैं। इलेवन पॉइंट वन में क्वेश्चन नंबर टू के अंदर लिखा हुआ है find the period of cos x plus sine x। तो बहुत ईजी है, अभी मैं करवाऊंगा तो समझ आ जाएगा। पार्ट नंबर टू में लिखा हुआ है टेंजेंट थ्री एक्स, तो जरा देख लेते हैं कि टेंजेंट थ्री एक्स का पीरियड क्या होगा। अब आपने देखना है कि टेंजेंट का पीरियड क्या होता है। टेंजेंट का पीरियड पाई होता है, और फिर यहां पे देखो x के साथ क्या लिखा हुआ है थ्री, तो थ्री से डिवाइड कर दो, तो टेंजेंट थ्री एक्स का पीरियड क्या हो जाएगा, पाई अपॉन थ्री हो जाएगा। पार्ट नंबर फोर में लिखा हुआ है one upon two sine two x का पीरियड। अब अगेन वन अपॉन टू का पीरियड पे कोई असर नहीं पड़ रहा, पीरियड क्या होगा, वही जो x के साथ लिखा हुआ है, साइन का पीरियड टू पाई और यहां पे x के साथ क्या लिखा हुआ है टू, तो इसका पीरियड क्या हो जाएगा, पाई के बराबर। पार्ट नंबर थ्री पे आ जाओ। पार्ट नंबर थ्री में आप देखो दो फंक्शन है, sine x by two plus cot x by four. अब किस तरह निकालोगे? अब यहां पे सबसे पहले आप इंडिविजुअल निकालोगे। इंडिविजुअल का मतलब साइन एक्स बाई टू का पीरियड निकालो। साइन एक्स बाई टू का पीरियड क्या होगा, साइन का पीरियड टू पाई और एक्स के साथ क्या लिखा हुआ है वन अपॉन टू। अच्छा, फिर आप कॉट का निकालो। कॉट का पीरियड होता है पाई और इसके साथ क्या लिखा हुआ है वन अपॉन फोर, तो आप नीचे वन अपॉन फोर लिख दो। ये टू ऊपर जाके मल्टीप्लाई होगा, ये हो जाएगा फोर पाई, ये वाला इससे मल्टीप्लाई होगा फोर पाई। अच्छा, ये मैं कॉमा इसलिए डाल रहा हूं क्योंकि आप पीरियड ऐड नहीं करोगे, दो फंक्शन बेशक ऐड हो रहे हैं, जब आप इनके पीरियड निकालोगे तो आप उनको ऐड नहीं करोगे। कॉमा लिखने का मतलब ये कि जो दोनों वैल्यूज होंगी ना, आप इसका एल सी एम निकालोगे। एल सी एम क्या होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अब ये आगे मैं समझाऊंगा, इस वाले सवाल में तो दोनों सेम है तो इनका एल सी एम भी फोर पाई होगा, लेकिन कुछ सवालों में सेम नहीं होंगे तो फिर आप एल सी एम किस तरह लोगे। तो यहां पे ये दोनों सेम है, आप इसका एल सी एम लो, एल सी एम भी क्या आएगा, मैं लिख देता हूं, इसका आप एल सी एम लेते हो, एल सी एम भी फोर पाई आएगा। इसका मतलब इस पूरे फंक्शन का पीरियड क्या आ रहा है, फोर पाई के बराबर आ रहा है। अब मैंने आप लोगों को जो पी डी एफ दिया हुआ है ना, उसी में से कुछ एम सी क्यूज मैं पिक कर लेता हूं। अच्छा, एक तो मैं टॉपिक आपको बता दूं कि सवाल डोमेन और रेंज के आते हैं, ठीक है। मैंने आपको डोमेन और रेंज के बताया कि लेक्चर नंबर सेवन को देख लो, साइन कॉस इन फंक्शन की ना डोमेन रेंज आती है, लेकिन कभी फंक्शन को थोड़ा चेंज कर देते हैं। लेट कर लो आपके पास आ जाए कि ये मैं अलग से लिख देता हूँ हेडिंग के, मैं टॉपिक अलग से थोड़ा बता रहा हूँ डोमेन वाला। अब मैं डोमेन की बात करता हूँ। देखो डोमेन का ताल्लुक ताल्लुक जो है वो जस्ट एक्स से होता है। कहने का मतलब अगर मैं यहां पे लिखूं थ्री टेंजेंट एक्स की डोमेन बताओ, फाइव कॉस एक्स की डोमेन बताओ, या minus one upon two sine x की डोमेन बताओ, तो भाई डोमेन का ताल्लुक three five minus one upon two से होता ही नहीं है। यहां पे कोई भी नंबर कंफ्यूज करने के लिए वो आपको दे दें।
ताल्लुक ही नहीं है इसका। डोमेन का ताल्लुक होता है अंदर से। तो टेंजेंट एक्स की डोमेन मैंने उस वीडियो में बताई हुई है कि इसमें रियल नंबर में से आप वो नाइंटी, टू सेवेंटी जो नाइंटी का मल्टीपल है वो निकाल देते हो। और जहां तक बात कॉस और साइन की है तो कॉस और साइन की डोमेन सब रियल नंबर है, आप इसके अंदर सब रियल नंबर पुट कर सकते हो। आप वो वीडियो देख लेना, आपको आइडिया हो जाएगा मैं इस वक्त क्या बात कर रहा हूं। तो डोमेन का ताल्लुक नहीं है कि आप इससे क्या मल्टीप्लाई कर रहे हो, डोमेन का ताल्लुक अंदर से होता है कि आप थ्री एक्स लिखा हो या फाइव एक्स लिखा हो तब इसकी डोमेन चेंज हो जाएगी, अदरवाइज डोमेन का ताल्लुक इससे नहीं होता। और दूसरी चीज, अगर आप रेंज की बात करो, ये जब मैं एमसीक्यूज करवाऊंगा उसमें बाकायदा मैं एमसीक्यू सॉल्व करवाऊंगा। अभी तो जस्ट मैं आपको आइडिया दे रहा हूं, अभी मैं इंशाल्लाह एमसीक्यूज की वीडियो भी अपलोड करूंगा तो उसमें मैं ये बातें बताऊंगा। इसी तरह अगर रेंज की बात की जाए, अब रेंज का ताल्लुक बाहर वाली चीज से नहीं होता। अब ये समझ लो आ, कि अगर अंदर लिखा हो थ्री टेंजेंट थ्री एक्स या लिखा हो फाइव कॉस फाइव एक्स या लिखा हो minus one upon two sine x upon two कर लेते हैं, ठीक है। अब रेंज का ताल्लुक, जैसे पहले आपने देखा था ना डोमेन का ताल्लुक अंदर वाली चीज से होता है, तो रेंज का ताल्लुक बाहर वाली चीज से होता है। रेंज को अंदर से कुछ नहीं करना। अगर मैं इसको इस तरह कर दूं और मैं आपसे पूछूं टेंजेंट की रेंज बताओ, तो टेंजेंट थ्री एक्स की जो रेंज है और जो टेंजेंट एक्स की रेंज है सेम होगी। रेंज का ताल्लुक अंदर से होता ही नहीं है। रेंज में आप देखते हो कि बाहर क्या चीज लिखी हुई है, ठीक है। जैसे डोमेन में आप देखते थे कि अंदर क्या चीज लिखी हुई है, तो जो टेंजेंट एक्स की रेंज होगी वही टेंजेंट थ्री एक्स की होगी, वही टेंजेंट फाइव एक्स की होगी, वही किसी भी टेंजेंट की होगी, ठीक है। सेम कॉन्सेप्ट नीचे भी आप देख लो कि जो कॉस फाइव एक्स की रेंज है वही कॉस एक्स की भी होगी, वही कॉस टू एक्स की भी होगी। बस रेंज को असर कहां पे पड़ता है, ये फाइव से पड़ता है, ठीक है। तो अगर मैं इन सबको मिटा दूं ना तो अभी वही रेंज है जो मैंने उस वीडियो में आपको बताई हुई है कि टेंजेंट की रेंज होती है सब रियल नंबर, कॉस की रेंज होती है माइनस वन और वन के दरमियान, साइन की भी रेंज होती है माइनस वन और वन के दरमियान। तो रेंज को अंदर वाली वैल्यू से कोई फर्क नहीं पड़ता। बाकी इंशाल्लाह जब मैं एमसीक्यूज करवाऊंगा तब आप लोगों के बाद मजीद डिटेल में बता दूंगा। ये एक एमसीक्यूज आ गया था बस मेरे जहन में। अच्छा, अब मैं ज़रा दोबारा पीरियड पे आ जाऊं। अगर लिखा हुआ है कि sine x divided by two plus cos x divided by four, ये चीज़ लिखी हुई है। अब इसका पीरियड निकालना है तो वही काम करो, साइन का पीरियड होता है टू पाई, एक्स के साथ लिखा हुआ है वन अपॉन टू, कॉस का पीरियड होता है टू पाई, एक्स के साथ लिखा हुआ है वन अपॉन फोर। टू को मल्टीप्लाई करो फोर पाई, फोर को टू से मल्टीप्लाई करो एट पाई। अब ये लीस्ट कॉमन मल्टीपल का मतलब क्या होता है? ये एल सी एम निकालने का बेस्ट तरीका ये है कि जो छोटी वाली चीज है ना उसका टेबल पढ़ते जाओ आप। कहने का मतलब फोर पाई को वन से मल्टीप्लाई करो फोर पाई आएगा, फोर पाई को टू से मल्टीप्लाई करो तो एट पाई आ जाएगा। अगर तो आप छोटी वाले छोटे वाले नंबर का टेबल पढ़ते जाओ और वो दूसरा जो है वो उसके टेबल में आ जाए तो स्ट्रेट अवे जो बड़ी वाली चीज है वो एल सी एम हो जाएगी। मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं आपको। तो इस वाले केस में अगर आपने देखा फोर का टेबल आपने पढ़ा और फोर के टेबल में एट पाई आ रहा है, इसका मतलब एट पाई जो है वो यहाँ पे पीरियड है इस फंक्शन का, क्योंकि इन दोनों का जो एल सी एम है वो किसके बराबर है, एट पाई के बराबर है। ये मैं एल सी एम लेना आपको सिखा रहा हूं, लेकिन लेट कर लो अगर ये वाली सिचुएशन होती, अब आपको पता है फोर पाई के टेबल में सिक्स पाई आता ही नहीं है। अब आप क्या करते हैं, अब आप दोनों का अलग अलग टेबल पढ़ते हैं। सिक्स पाई वन जा सिक्स पाई, ठीक है, सिक्स पाई टू जा क्या होता ट्वेल्व पाई, और यहां पे जब आप फोर पाई का टेबल पढ़ रहे होते हैं तो फोर पाई थ्री जा क्या था ट्वेल्व पाई। तो जब दोनों कॉमन आ गए तो ये लीस्ट कॉमन मल्टीपल हो जाता, यहां पे इनका एल सी एम क्या हो जाता ट्वेल्व पाई के बराबर हो जाता। तो मैं समराइज कर देता हूं बात को। अगर आपने एल सी एम निकालना हो तो आप देखोगे छोटी वाली चीज, छोटी वाली चीज के टेबल में अगर ये बड़ी वाली चीज आ रही है तो सिंपल ये एल सी एम है, मसला खत्म। लेकिन अगर जो छोटा वाला नंबर है उसके टेबल में बड़ा वाला नंबर नहीं आ रहा तो आप दोनों का अलग अलग टेबल पढ़ते जाओगे, जहां पे ये कॉमन आ गए वो आपका एल सी एम हो जाएगा। ठीक है, अब ये बात तो काफी इजी लग रही होगी, लेकिन मैं अभी एग्जाम्पल करवाता हूं उसमें फंस जाओगे आप। यहां तक कोई सवाल है तो पूछ लो। एट पाई इसका आंसर है बाय the way.
Sir ये अगर टेंजेंट थ्री एक्स होता तो इसके डोमेन में कोई फर्क पड़ता?
किधर टेंजेंट थ्री एक्स होता?
सर जो डोमेन रेंज वाला।
अच्छा यहां पे कह रहे हो कि आप सवाल पूछो दोबारा, टेंजेंट थ्री एक्स होता तो
यस सर, तो उसमें डोमेन में फर्क पड़ता क्या?
हाँ फिर बिल्कुल पड़ता, क्योंकि मैंने बताया ये डोमेन का असर इन चीजों से होता है। यहां पे अगर टेंजेंट थ्री एक्स आता अब डोमेन में फर्क पड़ जाता, वो फर्क क्या पड़ेगा बता दूंगा आपको। और रेंज का ताल्लुक इससे होता है। यहां पे अगर कोई चीज आएगी तो रेंज पे फर्क पड़ेगा, क्योंकि देखो मैं बहुत एक मोटी एग्जांपल देता हूं, बात समझ आ जाएगी। कॉस एक्स की रेंज मतलब कॉस की वैल्यूज क्या होती हैं, कॉस की वैल्यू मैक्सिमम वन होती है, मिनिमम माइनस वन होती है। लेकिन अगर मैं यहां पे टू लगा दूं तो अब ये बात चेंज हो जाएगी, कॉस की मैक्सिमम वैल्यू अब टू हो जाएगी, मिनिमम वैल्यू माइनस टू हो जाएगी। तो उसका मतलब रेंज का असर कब पड़ा कि जब यहां पे कोई चीज आ गई। अगर मैं यहां पे कुछ ना लगाऊं, मैं ये बोलूं, अब भी कॉस की रेंज वन और माइनस वन ही रहेगी, अंदर मैं कुछ भी करता रहूं रेंज पे कोई असर नहीं पड़ेगा। जैसे मैं बाहर कोई नंबर लिखूंगा अब कॉस की रेंज पे फर्क पड़ जाएगा। तो रेंज का ताल्लुक बाहर से होता है, रेंज उस वक्त चेंज होगी जब बाहर कुछ लिखा हुआ है, और डोमेन उस वक्त चेंज होगी जब ये एंगल के साथ कोई चीज मल्टीप्लाई हो रही है। ये एम सी क्यूज में मैं मजीद आप लोगों को क्लियर कर दूंगा, बस मैं एक एग्जाम्पल करवा दूं कोई। हाँ बोलो।
थ्री कॉस एक्स लिखा हुआ होता तो रेंज थ्री और माइनस थ्री हो जाता है।
हाँ, कॉस और साइन के अंदर यही चीज़ होती है कि जो नंबर मल्टीप्लाई हो रहा है वो रेंज बन जाती है, लेकिन टेंजेंट, कॉट, सेक और सेक वो थोड़े मुश्किल होते हैं। थ्री होता तो फिर यही होता कि maximum three minimum minus three. अच्छा यार यहाँ पे मुझे कोई एग्जाम्पल मिल नहीं रही, मुझे लगता है खुद बनानी पड़ेगी। बस मैं एल सी एम वाली आपको चीज़ समझानी थी। <clears throat> हम्म एक काम करते हैं, ये सवाल आ जाए आपके पास। अब जरा आपको इसकी आखिरी सवाल है, बस पीरियड से रिलेटेड देख लो इसको। अच्छा, अगर मल्टीप्लाई हो रहे हैं तब भी यही कॉन्सेप्ट होता है, जहन में रखना। प्लस हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, यही कॉन्सेप्ट है, माइनस हो रहे हैं, यही कॉन्सेप्ट है। अगर डिवाइड हो रहे हो, मतलब डिफरेंट टाइप के फंक्शन हो, जैसे sine two x plus cos three x, consider करो sine three x plus tangent x, तो इन सब फंक्शन का आप अलग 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 एल सी एम निकालोगे, ठीक है, और फिर डिवाइड का ताल्लुक ही नहीं है इससे। चारों के अलग अलग पीरियड निकालो और फिर जो उनका एल सी एम आ रहा है वो कॉन्सेप्ट हो जाएगा। जैसे यहाँ पे आप अलग अलग पीरियड निकालते हो ना, प्लस को कोई असर होता है नहीं, आपने अलग अलग पीरियड निकाला, एल सी एम लिया, सेम वही काम है, आप सबका अलग अलग पीरियड लोगे और एल सी एम ले लोगे। तो अगर आप एल सी एम लेना सीख जाओ तो मसला आपका हल हो जाएगा। अब जरा देखते हैं यहाँ पे एल सी एम कैसे लोगे। साइन का पीरियड होता है टू पाई और एक्स के साथ क्या लिखा हुआ है फोर, तो आपने डिवाइड कर दिया। कॉट का पीरियड होता है पाई, एक्स के साथ क्या लिखा हुआ है थ्री, आपने डिवाइड कर दिया, तो ये हो जाएगा pi by two pi by three. अब मुझे कोई स्टूडेंट बता सकता है इसका एल सी एम क्या होगा? भाई ये चीज मुझे बतानी है, क्या होगा?
Twenty four pi, twenty four pi, twenty.
twenty four pi, नहीं इतना बड़ा तो नहीं होने वाला, कोई और ट्राई करना चाहता है तो कर ले। मुझे फोर पाई लग रहा है इसका, नहीं two four pi by three लग रहा है मुझे। कोई और बताना चाहता तो बता दे। फोर पाई बाय नहीं, पाई हो जाएगा इसका, हम्म पाई है इसका। इन दो चीजों का एल सी एम लेना है आपने, क्या लगता है किसी को क्या एल सी एम आ रहा है इसका?
फंस गए तुम लोग सारे के सारे। टेबल पढ़ना है बस, अगर दोनों एक दूसरे के टेबल में नहीं आ रहे तो टेबल पढ़ के देख लो, जो जिसके टेबल में आ रहा है वो ठीक हो जाएगा। Twelve pi
Five pi by six.
five pi by six nine, चलो देख लेते हैं। तो मेरे ख्याल में टेबल सही नहीं पढ़ रहे या मैंने सही नहीं कैलकुलेशन की, देख लेते हैं किसका आंसर ठीक है। जो छोटी चीज़ है ना उसका ज़रा टेबल पढ़ते हैं। ऑब्वियसली पाई बाय टू नहीं आएगा लेकिन फिर भी पढ़ लेते हैं उसका। और मैं डायरेक्टली लिख रहा पाई बाय थ्री वन ज़ा pi by three, pi by three two ज़ा two pi by three, pi by three three ज़ा थ्री पाई बाय थ्री। अभी तक तीन आ, हमने पढ़ लिए हैं। अब पाई बाय टू पे आ जाओ। पाई बाय टू वन ज़ा pi by two, pi by two ज़ा pi by two. Pi by two को जब टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, टू पाई बाय टू हो जाएगा। और यहां से आप देख लो वैल्यू मैच कर रही है, ये पाई है, ये भी पाई है। बात समझ आई है सबको? अलग अलग टेबल पढ़ा, जहां पे पहली वैल्यू उनकी मैच कर रही है वो एल सी एम होता है। एल सी एम का मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल। ये मल्टीपल आप सारे पढ़ रहे हो ना, तो इसमें से कॉमन वाला हो और लीस्ट वाला हो, इसके बाद भी कुछ कॉमन आ सकता है लेकिन सबसे कम वाला कॉमन देखना है आपने। तो यहां भी पाई आ रहा है, यहां पे भी पाई आ रहा है, इसका मतलब इसका एल सी एम पाई के बराबर है। तो इसका जब आप एल सी एम निकालोगे तो एल सी एम पाई आ रहा है, इसका मतलब इस फंक्शन का पीरियड पाई है। अच्छा, आप इसको ऑब्जर्व भी कर सकते हो। कैसे? आप इसको जो मैंने ऐप बताई है ना, इस पूरे फंक्शन को उस ऐप में ड्रॉ करना, ठीक है। और आप देखना हर पाई बाद, मतलब ग्राफ में तो पाई वाली नंबरिंग नहीं होगी, थ्री पॉइंट वन फोर होगा तकरीबन। तो आप देखना हर थ्री पॉइंट वन फोर के बाद ना ये ग्राफ रिपीट कर रहा होगा, आप ये ऑब्जर्व करके देख लेना।